महायोगी स्वामी सत्येंद्र जी महाराज जी के जीवन परिचय के अनेक साधनागत प्रसंगों को दर्शाती ये श्री सदगुरु बोध पुस्तक से अप्रकाशित लेख मैं शुभम तेवतिया आप सभी भक्तों के लिए यहाँ प्रस्तुत कर रहा हूँ। इसे ध्यान से सुनने पर आपके जीवन के अनेक साधनागत प्रश्नों का बड़ी सहजता से समाधान होगा। स्वामी जी का जन्म चैत्र नवरात्रि अष्टमी को प्रातः नौ बजे नौ अप्रैल को प्रतिष्ठित जमींदार घर में गाँव चंगोली, ककोड़, जिला बुलंदशहर में हुआ था। इनके पिता स्वर्गीय श्री जगदीश्वर सिंह तोमर एडवोकेट व अनेक स्कूलों के प्रबंधक व सम्मानीय व्यक्ति थे और माता श्रीमती लीलावती हैं। और स्वामी जी के दो छोटे भाई डॉक्टर संजय तोमर और श्री अंजय तोमर, जो कि दिल्ली पुलिस में इंस्पेक्टर हैं। यहाँ मुख्य विषय स्वामी जी के जीवन से भक्तों को साधनागत ज्ञान लेने का है, इसलिए अब मैं मुख्य बात को बताते हुए उनकी लिखी बात को अपनी आवाज़ में बोलते हुए कहता हूँ। मेरी सहज समाधि के आरंभ। मुझे प्रारंभ की कुछ दो बार की स्वयं समाधियों का स्मरण है। बाद की तो अन्य रही हैं कि जब मैं तीसरी कक्षा में पढ़ता था, तब हम हापुड़ में राजेंद्र नगर में एक कोठी थी, उसमें किराए पर रहते थे। तब शाम का समय था और जब स्मरण इस बात का है कि ऐसी कोई भी घटना होती थी, तब मुझे उससे पहले एक घबराहट सी होने लगती थी और कुछ बुखार सा हो जाता था, शरीर गिरा सा, और तब मुझे खुली आँखों से सतरंगी प्रकाश का एक चक्र घूमता मेरी ओर आ रहा है, मैं उससे डरता। तब मैं भय से माँ या पिताजी जो मेरे पास होते, उन्हें उस अचेतन अवस्था से बचने को पकड़ता था। उस पकड़ में कोई जोर नहीं होता था, बस केवल उन्हें पकड़ने को होता और मुझे पता ही नहीं चलता कि मैं कहाँ हूँ, बैठा का बैठा रह जाता था। प्रथम स्मरण समाधि के समय मेरी माँ पिता पास में बैठे थे। मैंने उन्हें दोनों को हल्के हाथ से पकड़ लिया, बस इतना स्मरण है। बाद में मुझे बताया कि पिताजी ने पड़ोसी मित्तलनी आंटी को बुलाया था, उनसे एक चम्मच में गंधक जलाने को कहा और मुझे सुंघाने को कहा। इतने वे आई और गंधक जला मुझे सुंघाई।
तब तक मैं चैतन्य सा हो गया और धीरे धीरे एक दिन के बाद मैं स्वस्थ हो जाता था। तब पता चलता कि इसकी तो सांस भी रुक गई थी और कोई चिल्लाहट आदि कुछ नहीं करता था। बस स्तब्ध हो जाता था। उस समय मुझमें एक खाने को लेकर एक विचित्र वृत्ति थी कि मैं अपनी माँ के हाथ या अपने सगे परिजन, बहन, चाची आदि के अलावा किसी अन्य बाहर की स्त्री के हाथ का बना भोजन नहीं कर पाता था। इस संबंध में एक बार मैं अपनी ननसाल में गया। तब कोई पारिवारिक उत्सव था, शायद मामा जी का विवाह था। सभी उसमें व्यस्त थे और गाँव की ब्राह्मणी को खाना बनाने के लिए रखा था। मैंने उसके हाथ का बना खाना नहीं खाया। माँ से कहा तो वो कहने लगी, हम काम कर रहे हैं, जो बना है खा ले। तब जब मैंने नहीं खाया तब हमारी मामा की बेटी सत्तो बहन ने बनाया, तब मैंने खाया, क्योंकि मेरी ये सत्यवती बहन ही गाँव में जाने पर हम सबका बहुत प्यार से ख्याल रखती थी। बाद में वर्षों में तो मैं खाने को लेकर परिस्थितिवश भ्रष्ट सा हो गया, सभी के हाथ का बना खाने लगा था। दूसरी बार की समाधि अवस्था का अनुभव मुझे सातवीं या आठवीं कक्षा में पढ़ती आयु के मध्य कहीं हुआ। कुछ गर्मी सी थी। तब हम प्रेमनगर में किराए पर रहते थे। तब मुझे पूर्ववत ही बुखार सा हुआ। पिताजी ने उस समय प्रचलित क्लोरोसिन की आधी गोली खाने को दी। पसीना आया, मुझे पुनः वही सतरंगी चक्र घूमता अपनी ओर आता दिखा। उसी अवस्था में मुझे कुछ भय सा अनुभव हुआ, साथ ही पेशाब आया तो मैं उठा, पास बने खुले में नल के पास जाकर बैठ गया। मुझे पता नहीं तब क्या हुआ। तब बाद में पता चला कि मकान मालिकनी, जिन्हें हम ताई कहते थे, वे आईं। वो मुझे देखने आई और बोली, अरे ये यहाँ कैसे बैठा है इतनी देर से। रात्रि का समय था। तब पिताजी बोले, इसे छेड़ना नहीं। वे गए। मेरा एक हाथ ऊपर को टंकी को पकड़े हुए था और मैं टॉयलेट करने की मुद्रा में बैठा था। तब मुझे उठा कर लाए और खटोले पर लिटाया। वह गंधक जलाई। तब मुझे चेतना आई। उसके अगले दिन मैं ठीक हो गया। बाद के वर्षों में मुझे स्वाध्ययन से पता चला कि ये मुझे पूर्वजन्मों में की तपस्या के सतरंगी ऊर्जात्मक शक्ति प्रवाह के आने पर और उसके मुझमें सामने के प्रभाव से मेरा शरीर बुखार सा और शरीर गिरा सा अनुभव करता था। और जैसे ही वो शक्ति मुझमें प्रवाहित होती, मैं श्वास प्रवासहीन जड़तत्व समाधि को प्राप्त हो जाता था।
इसी के चलते आगामी समय पर और भी गहन अनुभव हुए। यो इस स्वसाधना जगत के अध्यात्म पथ पर मैं चलता चला। तो भक्तों, इससे ये पता चलता है, सामान्य हो या पूर्वजन्म सिद्ध व्यक्ति, उन सबको अपने पूर्वजन्मों के आधार पर अपने अपने शेष पाप और पुण्य बलों की एकत्र शक्ति, जिसके नाम ज्योतिष में नवग्रह हैं, जो आत्मा की सामर्थ्य का नाम ही है, वो और उनका फल समय अनुसार प्राप्त होते हैं। तो सभी का साधना और परिणाम समय निर्धारित है। ये नहीं कि आज पूजा पाठ या योग करना प्रारंभ किया और सोचने लगे कि अभी फल क्यों नहीं मिल रहा है। अनंत जन्मों के अनंत वर्षों के कर्म और उनकी क्रिया प्रतिक्रियाओं के परिणामों को भोगने के उपरांत ही शुद्धाशुद्ध भक्ति और योग फल व समाधि की प्राप्ति होती है। हाँ, ये ज्ञान जानकर आप अपने कर्मों के, जो कि आपने ही करे हैं, उन्हें आप ही सुधार सकते हैं। इसलिए ईश्वर को दोष नहीं दें, बल्कि स्वयं उन्हें जानकर क्रमबद्ध तरीके से करते जीवन में संपूर्णता पाएं। यही गुरु लोगों का जीवन दर्शन है। सत्यास्मि योगनुभूति सर्वदृष्टि दर्शन। ये घटना तब की है जब मैं नौवीं कक्षा में पढ़ता था और उन दिनों सेहत बनाने के लिए कसरत, दंड बैठक लगाने का बड़ा जुनून था। वह हम किराए पर प्रेमनगर में रहते थे। वहाँ चौक में एक बड़ा नीम का पेड़ था। मैं अपनी खाट उसी के नीचे डालकर रात को सोता था और जब घोर ठंड पड़ती थी तब अपने घर में जाकर सोता था, नहीं तो एकांत की वजह से वहीं सोने की कोशिश करता था ताकि ध्यान कर सकूं। उस समय मैं कोई मंत्र नहीं जपता था, बल्कि हमारे गांव में दादा और चाचा की लाई शौकिया ज्ञानवर्धन की पुस्तकें की एक अलमारी थी। उसमें पुरानी योग की पुस्तकें थीं, जैसे पतंजलि योग दर्शन, उन्हें पढ़ता था। उसमें जो विभूतिपाद में संयम विषय है कि इस अंग आदि पर मन एकाग्र करने से ये उपलब्धि होती है, वो संक्षिप्त लिखा था, जो कि सभी जिज्ञासु पढ़ते हैं, अन्य कुछ नहीं। तो बस ध्यान करता था। उस समय मेरा ध्यान केवल चिंतनात्मक था, जिसमें विचार करता था कि ये योग और जगत और संसार में दुखों का कारण, और जो ज्ञान पढ़ता था उस पर चिंतन करता हुआ अपने हृदय के सामने मन से देखता हुआ वैचारिक ध्यान करता था, सो सही किया करता था। तब ऐसे ही एक दिन मैं सामान्य ध्यान कर रहा था कि मेरी दृष्टि धीरे धीरे ऊपर की ओर उठती गई और मुझे पहले आकाश के दर्शन हुए और ऐसा लगा अब ये दृष्टि अटक सी गई है।
और फिर भी ये ऊपर को खिंच रही है। तब अचानक इसी तनाव के चलते कट की आवाज़ हुई और मुझे लगा कि मेरी दृष्टि मेरे सिर के ठीक मध्य से देखती हुई मेरे सिर के ऊर्ध्व आकाश में किसी बिंदु पर केंद्रित हो गई और वहीं टिके हुए मैं अनुभव कर रहा हूँ कि मैं अपने चारों ओर ऊपर नीचे आसपास अपने शरीर के साथ भी एक साथ एक ही दृष्टि से देख रहा हूँ। जो दिख रहा था वो वही था जो उस समय मेरे आसपास था, जैसे आकाश में अंधकार भरी रात्रि और तारे थे। तभी ये भी चेतना हुई कि कहीं मेरी आंखें यहीं नहीं ठहर जाएं और ये यहीं रहीं तो मेरा क्या होगा, कौन मुझे इससे बाहर निकालेगा आदि तीव्र विचार आया और इसी विचार के चलते कट की हल्की आवाज़ से आंखें पहले जैसी नीचे की ओर आती चली गईं और धीरे धीरे चेतना सहज हुई और आंखें खुल गईं। रात्रि का पहर ही था। मैं कुछ इसी चिंता में कि इससे आगे नहीं करूँगा और लेट गया और सो गया। इस दर्शन के उपरांत मन और अंतर्मुखी होता गया, बाहरी संसार के सुखों से विमुख होता गया। बस वही हो रहा था जो प्रबल प्रारब्ध कर्म था। यहाँ ये ज्ञान है कि प्रत्यक्ष गुरु नहीं होने से इस दर्शन के विषय में आगामी क्या और कैसे हो, ये मार्गदर्शन नहीं मिला, परंतु साथ ही ये भी ज्ञान है कि आप बिन गुरु के भी साधना करते चलोगे तो भी योग दर्शन थोड़ा थोड़ा स्वयं ही बढ़ते शरीर शुद्धि अनुसार आपकी पकड़ में आते जाते हैं। और इस दर्शन से मेरा अंतर्ज्ञान सूक्ष्म होने लगा था। जो भी पढ़ता था वो रटने में नहीं, समझने में मन लगता था और धार्मिक विषयों के बारे में ज़्यादा रुचि बढ़ी, उन्हें अपनी तरह से समझने की क्षमता बढ़ने लगी और अन्य अध्यात्म दर्शन बढ़ने लगे। यही यथार्थ में अंतः त्राटक और आकाश त्राटक भी कहलाता है। और दूसरी बात, अपनी दृष्टि को किसी चक्र पर नहीं रखें। आपके योग के बढ़ने पर आपकी प्राण शक्ति ज्यों-ज्यों ऊर्ध्व होती जाएगी, त्यों-त्यों आपकी दृष्टि भी ऊर्ध्व होती हुई स्वयं ही आज्ञा चक्र या जो मैंने देखा सहस्त्रार चक्र के ऊर्ध्व आकाश में एक तारे पर केंद्रित हो गई और तब इसी त्राटक अवस्था के चलते सर्वत्र दर्शन की अनुभूति हुई। यो एकमात्र गुरु प्रदत्त ध्यान करते रहो, अवश्य कल्याण होगा। जय सत्यओम सिद्धाय नमः।